आपका हमारी चैनल पर स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि काले धागे को शरीर के किस अंग पर बांधने पर सफलता हमारी कदम चुमना शिव कर देती है आज कर लोग बहुत बुरी नदर का शिकार होते हैं हमारे बड़े बज्रों कहते हैं कि किसी भी शुब कारे में काले कपड़े नहीं पहनने चीए क्योंगी काले कपड़े से चारो और की जो आवो हुआ है वहां पे नकरात्मक्ताँ फैल जाती है लेकिन जैसे ही बुरी नजर का ख्याल मन में आता है तो हमें सिर्फ काले रंग का ही ध्यान आता है अक्सर बुरी नजर से बचने के लिए काले रंग के चीजों का इस्तमाल किया जाता है ये जैसे कि काला टिका, काला धागा या फिर काला अंतिल छूटे हो या बड़े हर किसी को बुरी नजर से बचाने के लिए उन्हें काला धागा बाहा जाता है और काला धागा मानने के पीछे बैग्यानी कारण भी है मनुष्य का शरीर पांच दत्व यानि के पृत्वी वायू अगनि जल और आका से मिलकर बना हुआ है काला धागा नजर से तो बचाता ही है साथ ही काला धागा आपको अच्छा कासा पैसे वाला भी बना सकता है अगर आप चाотे हैं कि आपके व्यारे न्यारे हो जाएं तो आपको काले धागे का एक सरल और छोटा सा उपाई बता रहे हैं अब आपको बादार से रेश्मी और सूती धागे ले आएं और किसी मंगलवार या शनीवार की शाम को ये काला धागा हनमान जी के मंदिर ले जाएं मंगलवार या शनीवार होना चाहिए इस धागे में नौ छोटी छोटी गाटे लगा ले और हनमान जी के पैरों का सिंदूर लगा ले अब इस धागे को घर के मुख्य दरवादे पर बांदे या फिर तीजोरी पर बांदे इसके एक छोटी से उपाए से आप जलने ही माला माल बन जाएंगे इनसान भुले इन बातों को नहीं माने लगिन एक बार आप परियोग करके देखिए नुकसान तो नहीं होगा इतनों डेफनेट असर आपको खुद देखना शुरू हो जाएगा क्यों कई बार कई चीज़ें आपको ठीक नहीं कर पाती है वह एक छोटा सा काला धागा आपको कई परिशानियों से बचा सकता है तो धन्यवाद आपका हमारे चैनल पर स्वागत है आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट पीचिए धन्यवाद